मैं सागर कुमार आप सभी का एसएससी में स्वागत करता हूं। आज मैं आप सभी के साथ भारत के स्वर्णिम इतिहास, स्वतंत्रता संग्राम के महत्वपूर्ण घटना, खिलाफत आंदोलन और असहयोग आंदोलन के बारे में डिस्कस करूंगा, चर्चा करूंगा। हम सभी इस लेक्चर वीडियो में यह जानने का प्रयास करेंगे कि आखिरकार खिलाफत आंदोलन और असहयोग आंदोलन के क्या कारण थे। यदि आप चाहते हैं कि इससे पहले हुए महत्वपूर्ण घटना के बारे में जानें तो उसके लिए जो है कई वीडियो आपको जो है हमारे इसी प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है, मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं, ग्रहण कर सकते हैं। आइए हम लोग जानेंगे कि खिलाफत आंदोलन के क्या कारण थे। सबसे पहले जानते हैं कि प्रथम विश्व युद्ध की जब समाप्ति हुई तो भारत में महंगाई बढ़ गई थी। कस्बों और नगरों में रहने वाले मध्यम वर्ग हो चाहे निम्न मध्यम वर्ग हो, इन सभी को जो है अनेक आर्थिक परेशानियां हो रही थी। अर्थात समाज का लगभग हर वर्ग आर्थिक परेशानियों से जूझने लगा था। इससे लोगों में ब्रिटिश विरोधी भावनाएं जागृत हुई। सूखे, महामारी और प्लेग से भी हजारों लोग मारे गए। जैसा कि हम लोग देखे अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन में प्लेग बोनस के लेकर जो है आंदोलन हुआ। खेड़ा में देखे कृषकों की दयनीय स्थिति थी जिसके वजह से आंदोलन हुआ। इसी समय हम लोग देखे कि किस प्रकार से काला कानून पारित कर दिया गया और लोगों पर विभिन्न प्रकार के जो है पाबंदियां लगा दी गई। इस प्रकार से उस समय का जो वातावरण था, उस समय का जो परिदृश्य था, यह सभी लोगों को अंग्रेजी मुखावटा से रूबरू करा दिया था। उसी समय होता क्या है कि जैसा कि प्रथम विश्व युद्ध हुआ उसमें विश्व दो गुटों में बढ़ चुका था, मित्र राष्ट्र और धुरी राष्ट्र। तुर्की जो था धुरी राष्ट्र के तरफ से था और इंग्लैंड जो था मित्र राष्ट्र के तरफ से था। मुख्य पृष्ठभूमि यहीं से तैयार होती है। आइए देखते हैं हम लोग। खिलाफत आंदोलन हुआ क्या था, यह कुछ नहीं बल्कि भारतीय मुसलमानों का मित्र राष्ट्रों के विरुद्ध, विशेषकर ब्रिटेन के खिलाफ तुर्की के खलीफा के समर्थन में आंदोलन था। तो खिलाफत आंदोलन क्या था जी? खलीफा के समर्थन में जो है ब्रिटेन के विरुद्ध था। जैसे कि संपूर्ण मुस्लिम जगत तुर्की के खलीफा को अपना धर्म गुरु मानता था। यहाँ ध्यान देंगे, गलत से लिखा गया, धर्म मानता था, धार्मिक गुरु मानता था।
ऐसे में स्वाभाविक था कि मुसलमानों की सहानुभूति तुर्की के साथ थी, यानी तुर्की के जो खलीफा थे उसे संपूर्ण मुस्लिम जगत के लोग अपना धार्मिक श्रेष्ठ मानते थे। प्रथम विश्व युद्ध में तुर्की ने विरुद्ध ब्रिटेन के विरुद्ध जर्मनी तथा ऑस्ट्रिया का साथ दिया था। तुर्की ने किसका दिया था साथ? ब्रिटेन के विरुद्ध यानी धुरी राष्ट्र का साथ दिया था। युद्ध जब समाप्त हुई उसके उपरांत ब्रिटेन ने तुर्की के प्रति कठोर रवैया अपनाया। तुर्की को विभाजित कर दिया गया तथा खलीफा के पद को हटा दिया गया। ब्रिटेन के इस कदम से पूरे विश्व के मुसलमानों में रोष की लहर दौड़ गई। भारत में भी मुसलमानों ने ब्रिटेन के इस कदम की आलोचना की तथा अंग्रेजों के सम्मुख निम्न मांगे रखी। यह निश्चित है कि जो उसको अपना धार्मिक श्रेष्ठ मानते हैं, तो भारत में भी मुसलमान थे, वे अंग्रेज से रुष्ट हो गए, क्योंकि प्रथम विश्व युद्ध के समय ही इनके साथ जो है समझौता हुआ था कि वो मुसलमानों के साथ ज़्यादा अत्याचार नहीं करेंगे, मुसलमानों का सम्मान करेंगे, इनके साथ जो है सहानुभूति बरतेंगे, लेकिन ठीक उसके विपरीत होता है जब युद्ध समाप्ति होती है। तो मुस्लिम लीग ने यानी मुसलमानों ने यह रखा उनके सामने प्रस्ताव कि मुसलमानों के धार्मिक स्थलों पर खलीफा के प्रभुत्व को पुनर्स्थापित किया जाए, यानी खलीफा का जो पद था उसको पुनः क्या किया जाए, स्थापित किया जाए, खलीफा के पद को समाप्त नहीं किया जाए। खलीफा को प्रदेशों यानी सॉरी ध्यान देंगे यहाँ पर, खलीफा के प्रदेशों की जो पुनर्व्यवस्था व्यवस्था कर अधिक भू क्षेत्र प्रदान किया जाए। यह दोनों मान उन लोगों को रखा। अली बंधुओं, ठीक है, किनके नेतृत्व में? अली बंधुओं, मोहम्मद अली तथा शौकत अली। ध्यान देंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पूछता है कि अली बंधु के नाम से कौन जाने जाते हैं, तो मोहम्मद अली और शौकत अली। मौलाना आज़ाद, अजमल खान तथा हसरत मोहानी के नेतृत्व में खिलाफत कमेटी की गठन किया गया। अब मुसलमानों का मुद्दा उठाने के लिए, मुसलमानों का जो है बात को रखने के लिए एक खलीफा खलीफा खिलाफत कमेटी का जो है गठन किया गया। दिल्ली में नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस में होने वाले खिलाफत कमेटी की अध्यक्षता गांधी जी को सौंपी गई। खिलाफत कमेटी की अध्यक्षता किसको सौंपी गई? गांधी जी को। इस सम्मेलन में अंग्रेजी वस्तुओं के बहिष्कार की मांग की गई। सरकार के साथ किसी प्रकार सहयोग नहीं करेंगे, इस सब बात पर चर्चा हुआ। जनवरी 1920 को डॉक्टर अहमद अंसारी के नेतृत्व में एक प्रतिनिधिमंडल वायसराय से मिलने गया और खाली हाथ वापस आ गया। एक प्रतिनिधि प्रतिनिधिमंडल वायसराय के पास भेजा गया कि आप जाकर जो है इस मांग को रखिए कि खलीफा का जो है पद को पुनः स्थापित किया जाए, उनको अधिक से अधिक भू क्षेत्र दिया जाए।
किसके नेतृत्व में भेजा गया जी? तो अहमद अंसारी के नेतृत्व में। लेकिन क्या हुआ, वह खाली हाथ वापस आते हैं। उसी समय होता है कि तुर्की के साथ जो इंग्लैंड से ब्रिज की संधि करती है। क्वेश्चन पूछता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सेब्रिज की संधि किसके साथ हुई? तो तुर्की के साथ हुई। इसमें क्या होता है, तुर्की का जो है विभाजन कर दिया जाता है। यह महसूस किया गया कि हिंदू मुस्लिम एकता स्थापित करने तथा मुस्लिम समुदाय को राष्ट्रीय आंदोलन की मुख्य धारा में लाने का यह स्वर्णिम अवसर है। गांधी जी ने देखा कि इस समय मुसलमान जो है अपने खलीफा के लिए लड़ रहे हैं, आंदोलन कर रहे हैं, और हिंदू पहले से ही क्या है, अंग्रेजों की जो कुरीति से परेशान है, अंग्रेजी की जो नीति से परेशान है, जैसे रॉलेट एक्ट, काल, काला कानून, जलियांवाला बाग हत्याकांड, ये सब। तो गांधी जी समझे कि अच्छा अवसर है कि हिंदू मुस्लिम एकता को जो है स्थापित करने का जो प्रयास किया जाए, यह स्वर्णिम अवसर है। गांधी जी ने खिलाफत कमेटी को सलाह दी। गांधी जी ने खिलाफत कमेटी को सलाह दी, उनके सामने एकमात्र रास्ता असहयोग आंदोलन का है। समिति द्वारा गांधी जी का यह सुझाव मांग सॉरी यहाँ पर मान लिया गया होगा, ठीक है, मान लिया गया। जनवरी 1920 में केंद्रीय खिलाफत समिति का अधिवेशन इलाहाबाद में हुआ। इस अधिवेशन में स्कूल, कॉलेज और न्यायालयों का बहिष्कार करने का निर्णय लिया गया। गांधी जी को आंदोलन का नेतृत्व करने का निर्णय लिया गया। रॉलेट एक्ट, जालियांवाला बाग हत्याकांड और खिलाफत आंदोलन के उत्तर में गांधी जी ने 1 अगस्त 1920 को असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया। जब मौसम बन चुका था, परिदृश्य, वातावरण, उस समय का माहौल, संपूर्ण भारत एक हो चुका था, गांधी जी ने इस अवसर का लाभ उठाते हुए 1 अगस्त 1920 को असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया। क्वेश्चन पूछेगा कि असहयोग आंदोलन की प्रारंभ कब हुई, तो 1 अगस्त 1920 को। होता क्या है कि 1 अगस्त 1920 को ही एक महान नेता बाल गंगाधर तिलक का निधन हो जाता है। असहयोग आंदोलन की पुष्टि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने दिसंबर 1920 ईस्वी में, असहयोग आंदोलन के प्रस्ताव की पुष्टि कब हुई? दिसंबर 1920 ईस्वी में नागपुर अधिवेशन में। याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शुरुआत और पुष्टि दोनों अलग अलग बात है, ठीक है। तो 1 अगस्त 1920 को जो है असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया गया और इसकी पुष्टि कब हुई, तो दिसंबर 1920 नागपुर अधिवेशन में। कांग्रेस के किस अधिवेशन में? नागपुर अधिवेशन में। उसके अध्यक्षता सी आर दास थे। असहयोग आंदोलन के दो प्रमुख भाग थे। एक था रचनात्मक कार्य, जिसमें राष्ट्रीय विद्यालय तथा पंचायती अदालतों की स्थापना थी। एक था रचनात्मक कार्य और एक था नकारात्मक कार्य। पहले हम लोग रचनात्मक कार्य की चर्चा करते हैं। राष्ट्रीय विद्यालयों तथा पंचायती अदाल-, अदालतों की स्थापना, अस्पृश्यता का अंत तथा हिंदू मुस्लिम एकता, स्वदेशी का प्रसार और कताई बुनाई पूरे देश में। देखिए हुआ क्या था कि गांधी जी उस समय एक सभा को संबोधित कर रहे थे और कहे कि बताइए यह वस्त्र कैसे अच्छा लगेगा जब पेट भूखा हो, इसलिए वस्त्र को त्याग दे और एक ऐसी होली जलाएं कि जिसकी लपटें या जिसकी आग की गोला जो है दिल्ली से लंदन तक दिखाई दे। रचनात्मक कार्य के द्वारा यह अस्पृश्यता का अंत करने का प्रचार किया गया, क्योंकि वे नहीं चाहते थे कि अंग्रेजों की तरह यहाँ पर भेदभाव किया जाए, हम सभी एक दूसरे से छुआछूत नहीं करें, एक साथ मिलकर रहें। कितने विद्यार्थी ने जो है विद्यालय राष्ट्रीय जो उस समय रा-, सॉरी सरकारी जो विद्यालय थे उसे त्यागपत्र दे दिए, शिक्षक त्यागपत्र दे दिए कि हम सरकारी विद्यालय में नहीं पढ़ेंगे, और वे राष्ट्रीय विद्यालय में आ गए। पूरे देश में आचार्य नरेंद्र देव, सी आर दास, लाला लाजपत राय, जाकिर हुसैन तथा सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में विभिन्न राष्ट्रीय शिक्षण संस्थाओं की स्थापना की गई। सुभाष चंद्र बोस को नेशनल कॉलेज कोलकाता का प्रधानाचार्य बनाया गया। ऐसे ऐसे बहुत से रचनात्मक कार्य किए गए, जैसे चरखा बांटा गया, लोगों को राय दिया गया कि खादी वस्त्र पहने, अपने हाथ से बुने हुए कपड़ों को पहने। नकारात्मक कार्यक्रम को देखते हैं, सरकारी उपाधियाँ को जो है लौटाना, सरकारी स्कूलों, कॉलेजों, अदालतों, विदेशी कपड़ों आदि का बहिष्कार, सरकारी उत्सवों समारोहों का बहिष्कार, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार, स्वदेशी का प्रचार। वकीलों ने अपनी वकालत छोड़ दी। आंदोलन के दौरान कई वरिष्ठ वकील, बैरिस्टर जैसे मोतीलाल नेहरू, लाला लाजपत राय, सरदार पटेल, पंडित नेहरू, सी आर दास, विठल भाई पटेल आदि न्यायालयों का जो है बहिष्कार कर आंदोलन में कूद पड़े। विदेशी कपड़ों की होलियाँ जलाई गई, शराब और ताड़ी के दुकानों पर धरना दिया गया, जिसमें महिलाओं, महिलाओं ने विशेष भूमिका लगाई, निभाई। असहयोग आंदोलन इस, एक ऐसा आंदोलन था जिसमें महिलाओं ने पर्दा को त्याग करके, पर्दा को लांघ करके सड़क पर उतर गई, शराब की दुकान पर धरना देने लगी, यानी उन्होंने विशेष भूमिका निभाई थी। यहाँ तक कि जो है आपको जो है बाल गंगाधर तिलक के नाम पर एक कोष का निर्माण किया गया और जब उनसे रुपया तसला गया कि भाई जिसमें जो भी रुपया इकट्ठा होगा, जो भी दान इकट्ठा होगा तिलक कोष में, उससे कई हजार जो चरखा लोगों में वितरित कर की जाएगी, लोगों में बांटी जाएगी। उसमें महिलाओं ने जो है खुल करके अपना आभूषण दान किया, अपना कंगन दान किया, अपना जो है गहना उसमें दी। इस तरह से असहयोग आंदोलन में महिलाओं की जो है महत्वपूर्ण भूमिका थी।
अब हो गया क्या था कि समाज के विभिन्न वर्ग, चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, युवा हो, इत्यादि लोगों ने भाग लिया। उसमें जो वृद्ध, बच्चे, इस सभी लोगों ने एक साथ मिलकर जो है भाग लिया। असहयोग आंदोलन में मोहम्मद अली को सबसे पहले गिरफ्तार किया गया। मोहम्मद अली जिन्ना, एनी बेसेंट तथा बिपिन चंद्र पाल कांग्रेस के असहयोग आंदोलन से सहमत नहीं थे, उन्होंने कांग्रेस छोड़ दी। होता क्या है इसी समय कि पाँच फरवरी, सॉरी ध्यान देंगे, पाँच फरवरी 1922 को उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले के चौरा चौरी नामक स्थान पर एक घटना घटित होती है जो उस समय के जो है परिदृश्य को ही बदलती है। अर्थात आंदोलन जो था एक अपने चरम सीमा पर था। उसी समय उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिला में, कहाँ पर? उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिला में एक चौरा चौरी नामक गांव है। इन्होंने अपना जो है नाम इतिहास में दर्ज करा लिया। हुआ क्या था कि उस समय जब आंदोलनकारी क्रांतिकारी उस रास्ते से एक थाना, जो वहाँ के थाना चौकी थी, पुलिस चौकी थी, उससे गुजर रहे थे तो पुलिसों ने उन्हें पीट दिया, उन पर लाठियाँ बरसाई, जिसके जिसके विरुद्ध स्वरूप भीड़ जो है पुलिस पर टूट पड़ी। सैनिक भाग करके, यानी सॉरी सिपाही भाग कर जब थाना में जान बचाने के लिए प्रवेश करते हैं तो लोगों ने थाने में आग लगा दिया। उससे जो भी सिपाही थाना से निकलकर जब बाहर भागने का प्रयास करते हैं तो लोग पकड़कर उन्हें पुनः जो है फिर आग के हवाले कर देते हैं। इस तरह से एक थानेदार और साथ साथ जो है लगभग इक्कीस बाईस जो है सिपाही कर्मी उसमें जलकर राख हो जाते हैं। इस घटना से गांधी जी बहुत दुखी होते हैं और वे किसी किसी बुक में ग्यारह भी फरवरी लिखता है और बारह फरवरी भी लिखता है। यहाँ पर जो है होगा आपका 1922 होगा, ध्यान देंगे आपका क्या होगा यहाँ पर 1922 होगा, ठीक है। यानी ग्यारह फरवरी या बारह फरवरी 1922 को असहयोग आंदोलन जो है स्थगित कर दिया गया। गांधी जी जो है बहुत दुखी होते हैं कि भाई अभी जो है देश पूर्ण रूप से अहिंसा के पाठ को पढ़ा नहीं है, हिंसा के राह पर है, इसलिए गांधी जी ने क्या कर दिया, असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया, जिसकी आलोचना हमारे देश के बहुत नेता ने किया कि आप क्यों इसको आंदोलन जिस समय चरम सीमा पर थी, लोग एकत्रित होकर के जो है अंग्रेजों के विरुद्ध आंदोलन कर रहे थे, तो आपको स्थगित करना ठीक बात नहीं थी। तो गांधी जी इस बात से सहमत नहीं थे, वो कहते नहीं पूरा देश जो है हिंसा के अगर मार्ग पर चलेगा तो मैं इससे सहमत नहीं हूँ। और उसी समय एक कोटेशन देते हैं, मैं हर प्रकार का दमन, हर प्रताड़ना, हर उत्पीड़न सहन कर सकता हूँ, यहाँ तक कि अपनी मृत्यु का वर्ण भी कर सकता हूँ, लेकिन आंदोलन हिंसक हो जाए यह मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता हूँ। गांधी जी इस तरह से बोले। सुभाष चंद्र बोस स्थगित होने पर कहते हैं, जब भारतीयों का उत्साह अपने चरम बिंदु पर था, आंदोलन वापस लेने की घोषणा किसी राष्ट्रीय विपत्ति से कम नहीं थी। इस तरह से बहुत से मोतीलाल नेहरू हुए, लाला लाजपत राय हुए, इन लोगों ने जो है, जवाहरलाल नेहरू हुए, ये जो है आलोचना करते हैं। उस समय गांधी जी की स्थिति थोड़ा कमज़ोर हो जाती है और होता क्या है कि सरकार स्थिति का फ़ायदा उठा करके मार्च 1922 में गांधी जी को गिरफ्तार कर लेती है और उन्हें छः वर्ष की सज़ा सुनाती है। लेकिन बीच में स्वास्थ्य के कारण उन्हें जल्दी जो है रिहा कर दिया जाता है। तो यह था असहयोग आंदोलन। तो इसी समय गांधी जब खादी के बारे में विजयवाड़ा के कांग्रेस अधिवेशन में समझा रहे थे तो उसी समय किसी एक कार्यकर्ता ने कहा, गांधी खादी बहुत महंगी है। इस पर गांधी ने लोगों को कम कपड़े पहनने की सलाह देते हुए खुद भी जीवन भर मात्र लंगोटी पहनने का निश्चय कर लिया। यानी आप लोग देखते होंगे कि अधिकतर जो है क्या है, गांधी जी का फोटो जो है धोती पर ही दिखाई देता है। तो हम लोग समझते हैं शायद गांधी जी कभी जो है कब से इस कपड़ा को धारण किए, तो 1921 ईस्वी में, उन्नीस सौ इक्कीस में कैसे दिए? तो उस समय क्या हुआ था, जब एक एक सभा को संबोधित कर रहे थे और खादी के महत्व को समझा रहे थे, तो कार्यकर्ता ने कहा, गांधी खादी बहुत महंगी है। इस पर गांधी ने लोगों को कम कपड़े पहनने की सलाह देते हुए खुद भी जीवन भर मात्र लंगोटी पहनने का जो है निश्चय किया। तो दोस्तों, इससे तो बहुत कड़ी अभी जो बाकी रह गई। आप यदि चाहते हैं कि संपूर्ण रूप से इतिहास को जानें, समझें और इतिहास रचें, तो इसके लिए ज़रूर जो है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको नित्य दिन कंपटीशन की जो है बहुत सी जानकारी दी जाएगी। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका whatsapp group का लिंक दिया गया है, आप उससे जुड़िए, जहां पर आप जो है प्रत्येक वीडियो का जो है PDF प्राप्त कर सकते हैं और उससे मुझे आशा है कि आप लोग का जो है काफ़ी लाभ प्राप्त होगा। तो आप लोग मेरे साथ जो इतना समय दिए, इसके लिए आप सभी को धन्यवाद।